अब बात करें विजयनगर की तो विजयनगर में ट्यूशन टीचर के किशोर बेटे द्वारा एलकेजी की छात्रा से दुष्कर्म करने का मामला सामने आया। खून से लथपथ ये छात्रा अपने घर पहुँची तो उसके परिजनों ने उसे अस्पताल में भर्ती कराया। पीड़ित पक्ष का आरोप है कि आरोपी के परिजनों ने उसे अभद्रता कर मामला रफा दफा करने का दबाव डाला। हंगामे के बाद पुलिस मौके पर पहुँची तो कार्रवाई शुरू की गई। रिपोर्ट दर्ज कर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी किया और बाल सुधार गृह भेज दिया गया। पीड़ित छात्रा के पिता का कहना है कि ये ई रिक्शा चलाकर परिवार का पालन पोषण करते हैं। उनकी पांच वर्षीय बेटी एलकेजी में पढ़ती है। वो मकान मालिक की पत्नी से ट्यूशन पढ़ने जाती थी और मंगलवार को उनकी बेटी अपने भाई को साथ लेकर ट्यूशन पढ़ने गई तो टीचर घर पर नहीं थी। इसके बाद उनकी बेटी वहीं रुक गई और बेटा उसे छोड़कर घर आ गया। आरोप है कि टीचर की गैर मौजूदगी में उसी के 12 साल के बेटे ने उनकी बेटी से दुष्कर्म किया। खून से लथपथ बेटी घर पहुँची। पूछताछ करने पर उस बच्ची ने अपनी आप बीती बताई और इसके बाद परिजन उसे लेकर अस्पताल पहुँचे और इस पूरे मामले का खुलासा किया गया। हरियाणा के पानीपत में छापा मारकर बिजली चोरी पकड़ने और मीटर उखाड़ लेने से गुस्सा उपभोक्ताओं ने बिजली निगम में कर्मचारियों पर अब धावा बोल दिया है। उसने दो कर्मचारियों को दांतों से काट लिया और एक को बुरी तरह से पीट डाला। इससे निगम कार्यालय में अफरा तफरी का माहौल हो गया और इसके बाद उपभोक्ता भी वहाँ से भाग गए। शिकायत पर पुलिस ने पूछताछ के लिए आरोपी उपभोक्ता को थाने भी बुलाया। तो वहीं परिजनों ने बताया कि मानसिक रूप से वो अस्वस्थ है और उसका इलाज भी चल रहा है। हुआ कुछ यूँ कि बिजली चोरी पकड़ने के अभियान के चलते सभी डिवीजन के अधिकारी कर्मचारी मंगलवार को छापेमारी कर रहे थे। टीम ने मॉडल टाउन के पास एक सतक सतकरतार कॉलोनी में एक जगह पर छापा मारा और मीटर को उखाड़ लिया। इससे घर में रहने वाला युवक बौखला गया। इसके बाद वो सीधे निगम कार्यालय पहुँचा और कर्मचारियों से अपनी मीटर की मांग की। कर्मियों ने मना किया तो उनके साथ मारपीट शुरू कर दी गई। इस दौरान दो को उसने दांतों से काट डाला, जबकि एक कर्मी की बाजू तो दूसरे के पैर पर चोट के कई निशान पहुंचाए गए। साथ ही तीसरे कर्मचारी की पिटाई कर मौके से वो शख्स भाग निकला। पुलिस को दी शिकायत में निगम कर्मी संदीप और वीरेंद्र ने बताया है कि आरोपी ने उनके हाथ और पैर पर दांत से काटा है। रोहित का यह भी आरोप है कि उसके साथ मारपीट की गई। साथ ही यूनियन प्रधान जितेंद्र सैनी और सचिव प्रमोद शर्मा ने पूरे प्रकरण की शिकायत पुलिस को दे दी है। पुलिस ने युवक और उसके परिजनों को थाने बुलाया। इस दौरान परिजनों का कहना है कि युवक कई सालों से मानसिक तौर पर बीमार चल रहा है।
और पंजाब के फिरोजपुर जीरा राजमार्ग स्थित डिग्री कॉलेज के नजदीक लुटेरों ने पिस्तौल से गोली दागकर एक नौजवान की हत्या कर दी। नौजवान बाइक और नकदी छीनने पर विरोध कर रहा था कि लुटेरों को ये बात रास नहीं आई और उन्होंने इस शख्स को गोली मार दी है। तो वहीं उधर थाना कुलगढ़ी पुलिस ने रविवार को तीन अज्ञात लुटेरों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। बताते चलें कि देवेंद्र उर्फ सन्नी वासी बस्ती सुनवावाली ने पुलिस को दिए गए बयान में कहा कि वो अपने भांजे मिथुन के साथ दाना मंडी फिरोजपुर छावनी से शनिवार की देर रात को बाइक पर अपने घर लौट रहा था। जैसे उन्होंने बाइक फिरोजपुर फरीदकोट राजमार्ग पर चढ़ाई तो बाइक सवार तीन नकाबपोश शातिर उनके नजदीक पहुंचे और उन्हें देखते ही मिथुन ने बाइक को और तेज कर दिया और वहां से भागा। इस दौरान शातिरों ने भी फिरोजपुर जीरा रोड स्थित डिग्री कॉलेज के पास देवेंद्र और मिथुन को घेर लिया। लुटेरों ने उनसे दो हजार रुपए की नकदी छीन ली। साथ ही उनके बाद उनकी बाइक भी छीनने लगे तो मिथुन ने इसका विरोध किया। इसी बीच एक लुटेरे ने पिस्तौल से गोली दाग दी जो कि मिथुन के पेट में जा लगी। जीरा साइड से एक वाहन भी आ रहा था और उसकी लाइटें पड़ने पर शातिर वहां से भाग निकले। इस दौरान देवेंद्र ने कहा कि जख्मी हालत में वो मिथुन को लेकर सिविल अस्पताल फिरोजपुर पहुंचा, जहां डॉक्टरों ने चेकअप करने के बाद उसे मृत घोषित कर दिया।